Divine journey and dark feminine. नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है उर्वशी जोशी और ये है मेरा channel triple three Highpriestess. दोस्तों, आज का जो ये टॉपिक है वो है Dark feminine को लेके। Divine masculine, imbalance masculine, narcissist masculine, इन सब चीज़ों पे बहुत सारी बातें करी हैं हमने, बहुत सारे वीडियोस हैं, मैंने भी काफ़ी कुछ शेयर किया है, आपने भी बहुत कुछ सुना होगा, है ना। इसके अलावा Divine feminine को लेके बहुत सारे वीडियोस हैं, इम्बैलेंस फेमिनिन को लेके बहुत सारे वीडियोस हैं। इस वीडियो में जो है मैं बात कर रही हूँ Dark feminine के बारे में। I think इसके बारे में बहुत ज़्यादा बात नहीं हुई है। डार्क से यहाँ पे मतलब कलर, रंग के बारे में बात नहीं हो रही है फेमिनिन के, और ना ही बात हो रही है माँ काली के बारे में। Divine feminine के बारे में जो बहुत सारी बातें हमने करी हैं कई वीडियोस में, उसमें अंदर की दबी हुई डार्क साइड जब सरफेस पर आती है और जो जो एक रूप निकल के आता है और जो रूप कुछ भी गलत बर्दाश्त नहीं कर रहा है, जो लड़ रहा है, है ना, तो उस चीज़ को माँ काली से जोड़ के देखा जाता है। व्यक्ति के उस स्वरूप को जो है माँ काली से जोड़ के देखा जाता है और बहुत ही पूजनीय है वो रूप, स्त्री का वो रूप जहाँ पर अब वो किसी गलत को बर्दाश्त नहीं कर रही है, जहाँ पे वो अपने पर किसी भी अन्याय को और बर्दाश्त नहीं कर रही है, जहाँ पे वो अपने आप को अब सप्रेस नहीं होने दे रही है, वो रूप बहुत ही ज़्यादा पूजनीय है, उसको काली से जोड़ के देखा जाता है। बहुत सारे लोग इस जर्नी में जो है ये सोचते हैं कि बाल घुमा लो या जीभ निकालो, शायद ये इस पे माँ काली आ गई, लेकिन नहीं, वो माँ काली, वो काली स्वरूप नहीं है स्त्री का। इस समाज ने, इस सोसाइटी ने हमें बहुत सारी जगह पे जो है सप्रेस्ड किया है। इस जर्नी में कई बारी हमारी वो सप्रेस साइड जो है फूटती है, बाहर आती है, और तब व्यक्ति जो है कोई भी गलत चीज़ बर्दाश्त नहीं कर पाता है। तो वो रूप जब बाहर आता है तो वो बड़ा भयंकर होता है और उस रूप के सामने दुष्टों को झुकना पड़ता है और उसी रूप को काली रूप कहा जाता है। लेकिन बहुत सारे लोग सोचते हैं कि वो बाल घुमाना या जीभ निकालना शायद वो माँ काली का रूप है, लेकिन नहीं। लेकिन आज मैं उस उस रूप के बारे में भी बात नहीं कर रही हूँ। यहाँ पे मैं डिस्टॉर्टेड वर्जन के बारे में बात कर रही हूँ। फेमिनिन का जो एक विकृत स्वरूप है जो कि देखने को मिल सकता है फोर डी में, मैं आज उसके बारे में बात कर रही हूँ। सो बेसिकली Dark feminine जिसके बारे में मैं आज बात कर रही हूँ, वो फेमिनिन जिसके अंदर अंदर अंधकार ज़्यादा है। Divine feminine के बारे में तो आप बहुत कुछ हम जानते हैं कि Divine feminine जो है वो बहुत क्रिएटिव होती है, वाइज होती है, नर्चरिंग होती है, इंट्यूटिव होती है, compassionate, receptive, she know her boundaries, magnetic, fearless, self reliant, cooperative, gracious, sensual. बहुत ही प्योर एंड पावरफुल होती है Divine feminine. बहुत ही सुंदर उनका ऑरा होता है, वाइज, काफ़ी बुद्धिमान, courageous and at the same time बहुत मासूम। सब ये सारी पॉजिटिव चीज़ें जो है देखी जा सकती है Divine feminine के अंदर। और खैर ये वीडियो जो है Dark feminine को लेके है, तो अब Dark feminine जिसके लिए कहा जा रहा है कि जिसके लिए ये वीडियो है कि वो फेमिनिन जिसके अंदर अंधकार ज़्यादा है, उसके अंदर क्या देखा जा सकता है, क्या चीज़ें उसके अंदर पाई जाएंगी, क्या दिखेगा। फोर डी में डेफिनेटली Dark feminine type के पर्सन से आप मिल सकते हो। तो जो Dark feminine होगी वो काफ़ी मैनिपुलेटिव होगी, कोडिपेंडेंट होगी और ईगोस्टिक भी काफ़ी होगी, केयरलेस होगी, हार्टलेस होगी, wild, hyper emotional, no boundaries, toxic aggression, insecure, over emotional, jealousy and sexually imbalance, seduce to feel powerful. सारी चीज़ें जो है एक Dark feminine के अंदर जो है देखी जा सकती हैं। उसको अपनी बाउंड्रीज नहीं पता होगी, ओवर इमोशनल एटीट्यूड होगा, इनसिक्योर फील करती होगी, बहुत ही टॉक्सिक अग्रेशन होगा, केयरलेस होगी, ध्यान नहीं रखती होगी कई चीज़ों का, और मतलब कई बारी सामने वाले का दर्द भी नहीं समझना। और एक और चीज़ मैंने देखी है Dark feminine के अंदर कि वो लॉयल भी नहीं होती है। अजीब सी मिस्टीरियस, ईजिली ना समझ में आने वाली टाइप की इनकी एक पर्सनालिटी होती है। एकदम जैसे Divine feminine होती है ना, एकदम सरल, वैसी नहीं होती है ये, थोड़ी उलझी हुई और थोड़ी रहस्यमयी काइंड ऑफ पर्सनालिटी पर्सन होती हैं। और इनको डार्क चीज़ों में ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है, जैसे, जैसे इन, इनको जैसे इनको सेक्स में ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है, या सेक्सुअल एक्टिविटीज़ या मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर्स, या बाउंड्री पार चीज़ें करना छुप छुपा के, या गलत तरीके की प्रैक्टिसेस में होना, कुछ इस तरीके के डार्क वर्ल्ड में या डार्क एक्टिविटीज़ में इनको ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है। और कहीं ना कहीं ये अंदर से अपने आप को जो है बहुत कुछ स्पेशल या कुछ बहुत पावरफुल या कुछ यूनिक सा खुद को ये अंदर से जो है बड़ा फील करती हैं। लेकिन जो मुझे लगता है वो ये है कि ये जो डार्क ट्रेट्स जिनके अंदर होते हैं, जिन डार्क जो भी ये Dark feminines हैं, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा डार्कनेस, बहुत ज़्यादा नेगेटिव एनर्जीज़ इनके साथ कनेक्टेड होती हैं और उनके प्रभाव में ही बहुत ज़्यादा होने की वजह से इनकी जो ये एक ऑरा होती है वो काफ़ी मैग्नेटिक और मिस्टीरियस होती है। कई बार देखा गया है कि ये अगर एक average looking kind of a person है, लेकिन फिर भी जो इनके संपर्क में आता है वो कुछ इस तरीके से इनकी तरफ खिंचा चला जाता है जैसे मानो उसे वश में कर लिया हो। बड़ी एक मैग्नेटिक और बड़ी स्ट्रॉन्ग सी इनकी कुछ वाइब होती है, कुछ एनर्जी होती है जो खींचती है इंसान को। लोग इनके वश में होने लगते हैं। कोई इनके काबू में अगर आ गया है तो वो ईज़िली निकल नहीं पाएगा इनसे। वो पर्सन जो इनके काबू में आ गया है, इनके साथ रिलेशन में आ गया, उसकी लाइफ बड़ी हेल होने लगती है। उसको घुटन होगी, उसको डिप्रेशन होगा। क्यों? क्योंकि वो इस पर्सन के साथ है। और इस ये जो Dark feminine है, इस इनके साथ बहुत ज़्यादा dark energies, dark entities connected होती हैं और जो भी इनके संपर्क में आता है, जो इनके ज़्यादा करीब होने लगता है या जिसके साथ भी इनकी एक सेक्सुअल बॉन्ड बनता है, वो व्यक्ति, वो लोग जो हैं धीरे धीरे बीमार पड़ने लगते हैं, उनको घुटन होने लगती है, उनकी लाइफ में भी डार्कनेस बढ़ने लगती है, वो भी एनजाइटी और डिप्रेशन में आने लगते हैं। Dark feminine अपनी लाइफ में परेशान होती है, ठीक है, और उसको बहुत सारी कंप्लेन्स होती हैं कई लोगों को लेके, कई लोगों को लेके, अपने पुराने दोस्तों को लेके, अपने पुराने कनेक्शंस को लेके, अपने परिवार वालों को लेके, मतलब बहुत वो मतलब ब्लेमिंग टाइप की एनर्जी में जी रही होती है। उसको बहुत सारी शिकायतें होती हैं कई लोगों से, बड़ी सारी नफ़रत होती है उसको अपनों के लिए भी और बाहर जिनके साथ भी उसके पहले कनेक्शंस रहे बट वो टिके नहीं, बहुत लोगों के साथ उसको कंप्लेन्स होती है और अपनी लाइफ में वो काफ़ी उलझी हुई होती है। और अगर कोई इनकी तरफ खींचा चला आ रहा है पर्सन दोस्ती में, प्यार में, ठीक है, तो उनको साथ देना चाह रहा है या इनकी तरफ जो है प्यार का या दोस्ती का हाथ बढ़ा रहा है, तो शुरू में ये उस पर्सन को बहुत तवज्जो देंगी, मतलब बहुत अटेंशन देगी उस पर्सन को और जो भी कन्वर्सेशंस होंगी इनकी, ये घंटों घंटों उस पर्सन से बातें करेंगी, ठीक है, और बहुत कुछ बताएंगी अपने बारे में कि क्या-क्या इनके साथ गलत हुआ है, कैसे कैसे इन्हें सताया गया है, कैसे कैसे इनको किसी ने समझा ही नहीं और कैसे सब ने ही इनके साथ बुरा किया हुआ है और ये कितनी इनोसेंट हैं या फिर ये कितनी हार्ड वर्किंग है। अपने बारे में तारीफ़ और अपने आसपास मतलब अपनी ज़िंदगी में इनके जो भी लोग रहे, चाहे घर वाले, दोस्त, ये वो सबकी बुराइयाँ ज़्यादातर ये यही करती हैं।
तो वो पर्सन क्योंकि इन, इनसे अट्रैक्टेड फील करता है, इनका पर्सन जो भी दोस्ती में है, प्यार में है, तो वो इनको सुन रहा होता है और इनको साथ दे रहा होता है। लेकिन अजीब बात यह है कि एक टाइम के बाद, एक समय के बाद ये उस पर्सन जिसने दोस्ती का या प्यार का हाथ बढ़ाया है, ये उसी के ऊपर हावी होने लगती हैं, उसी को परेशान करने लगती है, उसी को दुख देना शुरू कर देती हैं। और क्योंकि वो पर्सन डार्कनेस के करीब आया है तो उसकी लाइफ भी बड़ी हेल होने लगती है, उसको एंजाइटी, परेशानी, मेंटल स्ट्रेस उस व्यक्ति को होने लगते हैं। मतलब ये बिल्कुल ऐसा हो गया जैसे कि एक सांप को कोई व्यक्ति प्यार से दूध पिला रहा है और उस सांप ने उसी व्यक्ति को डस दिया जो उसको दूध पिला रहा था। तो कुछ ऐसी स्थिति देखी जा सकती है Dark feminine वाले पर्सन में कि जो उसको मदद कर रहा होता है, उसको प्यार दे रहा होता है या दोस्ती में उसकी तरफ बढ़ रहा होता है और उसके जीवन को, जीवन में खुशियाँ भरने की कोशिश कर रहा होता है। शुरू में डेफिनेटली ये बहुत अपनापन, बहुत अटेंशन और बहुत कुछ उसके साथ शेयर करती हैं उस पर्सन के साथ, लेकिन लेटर ऑन ये उसी पर्सन के साथ बहुत ज़्यादा नेगेटिव होने लगेंगी, उसके ऊपर हावी होने लगेंगी, उसको परेशान करने लगेंगी, उसको मेंटली स्ट्रेस कर देंगी, मतलब बेसिकली उसकी लाइफ में भी डार्कनेस जो ये भर देंगी। तो देखो, नार्सिसिस्ट मैस्कुलिन को लेके हमने बहुत बातें करी हैं, बहुत सारे वीडियोस हैं, लेकिन Dark feminine के बारे में बहुत कम बात हुई है। आज इस वीडियो में जो है मैं वो सारी बातें बता रही हूँ जो मेरे नोटिस में आई है। मेरी पूरी ज़िंदगी में इस तरीके के कैरेक्टर या इस तरीके के लोगों को जो मैंने देखा है और उनके बिहेवियर को जो मैंने ऑब्ज़र्व किया है, उसी के बेसिस पर मैं ये वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और 2019 में Divine feminine को लेके जब मैंने वीडियोस बनाए, आपको बहुत पसंद आए। बड़ी सारी चीज़ें Divine feminine को लेके मैंने शेयर करी हैं, लेकिन आज जो है मैं ये Dark feminine के बारे में भी खुल के बात कर रही हूँ। एंड आप इस चीज़ को बिल्कुल पॉजिटिवली लेना, ठीक है। और आप देखना कि फोर डी में हो सकता है, फोर डी में बड़े अलग-अलग तरीके के लोग हमें मिलते हैं, तो अगर ऐसे ट्रेट्स आपको कहीं पे दिखाई दें, इमीडिएटली आप दूर हो जाना उस पर्सन से, नहीं तो उस पर्सन की डार्कनेस, उस पर्सन की नेगेटिविटी आपकी लाइफ को भी हेल्प कर देगी, ठीक है। Dark feminine के साथ क्या होता है एक टाइम के बाद कि जो उसकी जिन भी चीज़ों पे उसको घमंड था, यूनिवर्स धीरे धीरे उन चीज़ों को ख़त्म कर देते हैं। मानो उसको अपनी लुक्स के ऊपर घमंड था या कोई और चीज़ थी जिसके ऊपर उसे बड़ा घमंड था, तो वो सब वो सब चार्म या वो जो भी चीज़ें थी वो धीरे धीरे ख़त्म होने लगती हैं। और एक टाइम के बाद क्या होता है कि जो उसकी डार्कनेस थी जो लोगों को इफ़ेक्ट करती थी, अब वो डार्कनेस उसी को परेशान करने लगती है, वो नेगेटिविटी अब उसी के ऊपर हावी होने लगती है, जिसकी वजह से कई बार उसको कई अजीब तरीके के फियर्स, नेगेटिविटी या साइकोलॉजिकल इश्यूज उसको होने लगते हैं। लेकिन वो इन चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं करती कि उसको किसी तरीके की प्रॉब्लम है।
और अगर वो इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करती और अपने ऊपर काम नहीं करती, अपनी ईगो में ही रहती है तो बहुत वर्स्ट हाल होने लगता है, बहुत ही ख़राब हाल Dark feminine का जो है होने लगता है। लेकिन कुछ केसेस में ये पाया गया है कि कुछ केसेस में जब Dark feminine के ऊपर उसी की डार्कनेस हावी हो रही है और उसको बहुत प्रॉब्लम्स होने लगते हैं तो कई बार जब वो मदद चाहती है तो यूनिवर्स इज़ वेरी काइंड, परमात्मा जो है उनकी तरफ मदद भेजते हैं ताकि ये अपने अंदर की डार्कनेस को रिलीज़ कर सके। तो कई बार ये देखा गया है दोस्तों कि जो भी मदद इनकी तरफ आई है, भगवान ने जिनको भी इनकी तरफ भेजा है, जो भी नॉलेजेबल व्यक्ति इनकी तरफ आया है, जिनको इस डार्कनेस से बाहर निकाल सकता है या निकाल सकती है, तो शुरुआत में तो ये बहुत पॉजिटिवली उन चीज़ों को लेंगे, लेकिन एक टाइम के बाद ये ये क्या करने लगेंगे कि जो भी इनका मेंटर है या जो भी नॉलेजेबल व्यक्ति इनकी ज़िंदगी में आया है, ये उससे ज़्यादा खुद को सुपीरियर फील करेंगे या उसी इंसान में जो है कमियां ढूंढने लगेंगे या उसको ज़रूरत से ज़्यादा एनालाइज करेंगे। और तो मतलब इनको खुद में झांकना है, खुद की गलतियों को देखना है, खुद को ठीक करना है, लेकिन ये अपने मास्टर के भी मास्टर बनने लगेंगे। और इनका रहता है ये अपने आप को ज़्यादा नॉलेजेबल फील करते हैं औरों से। तो इनकी मदद करना भी बड़ा मुश्किल है, क्योंकि जो भगवान इनकी तरफ भेजते भी हैं मदद, ये उस मदद करने वाले इंसान से ज़्यादा अपने आप को नॉलेजेबल समझते हैं या उसी इंसान की छोटी-छोटी चीज़ों को पकड़ते हैं या उस व्यक्ति को ज़्यादा एनालाइज कर रहे होते हैं। तो फिर इनको इनको ठीक कर पाना भी बड़ा मुश्किल है, बहुत मुश्किल है कि इनके अंदर की डार्कनेस को ख़त्म किया जा सके। तो कई बार जब Dark feminine ये इसी तरीके का एटीट्यूड कैरी करती है और वो अपने आप को सरेंडर नहीं करती है यूनिवर्स को या अपने टीचर को ताकि इसके ऊपर काम किया जा सके, तो उस कंडीशन में एंड में बहुत ज़्यादा साइकोलॉजिकल इश्यूज़, बीमारियाँ, लोनलीनेस, अकेलापन, बिल्कुल अकेली पड़ जाती है और बहुत ही ख़राब इनका जो है अंत हो जाता है। तो ये चीज़ें जो है मैंने पाई Dark feminine में। Divine feminine के बारे में बहुत बातें करी हैं, नार्सिसिस्ट मैस्कुलिन के बारे में बहुत बातें करी हैं, तो मेरा दिल किया कि ज़रा Dark feminine के बारे में भी खुल के बात हो। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो और इसमें काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जिन जो अगर आप थोड़ा ध्यान में रखो और फोर डी में ऐसा इंसान आपकी ज़िंदगी में आए तो आप पहले ही अवेयर हो सकते हो, है ना। क्योंकि इन लोगों की एक खासियत है कि जो इनको अटेंशन देता है शुरू में, इनसे इनकी तरफ आता है, शुरू में ये बहुत अटेंशन देते हैं उस पर्सन को, लेकिन बाद में ये उसी पर्सन के ऊपर हावी होने लगते हैं, उसी पर्सन को परेशान करने लगते हैं या उसी पर्सन में दुनिया भर की कमियां देखने लगते हैं। वो इंसान जो उनको सहारा दे रहा है, वो इंसान जो उनको मदद कर रहा है, वो इंसान जो उनको इस डार्कनेस से बाहर निकालने की कोशिश कर रहा है, ये उस इंसान के बारे में भी कई बारी बहुत बुराइयां करते हैं। फोर डी में आपको बहुत ऐसे लोग मिलेंगे।
जो बहुत बुराइयाँ कर रहे होंगे इधर उधर की। बच के रहना आप ऐसे लोगों से जो बहुत बुराइयाँ कर रहे होते हैं अपने परिवार की या किसी की, बच के रहना ऐसे लोगों से, क्योंकि ये अपने घर वालों को, अपने दोस्तों को, अपने गुरुओं को नहीं छोड़ रहे, या आपको भी नहीं छोड़ेंगे, ठीक है, आपकी भी करेंगे आगे चल के। तो अब फोर डी में सिर्फ हमें खुद पे काम करना है, खुद का शुद्धिकरण करना है। बड़े मिक्स टाइप के लोग आएंगे, हमारे अंदर जो मिक्स टाइप की एनर्जीज होती हैं उसी की वजह से बाहर से इस तरीके के लोग अट्रैक्ट हो रहे होते हैं। हमारे अंदर जब डार्कनेस काफ़ी होती है तो डार्क टाइप के लोगों को हम अट्रैक्ट कर लेते हैं, बट ये लोग हमें मिरर दिखाते हैं कि देखो ये चीज़ आपके अंदर है, इसीलिए हम अट्रैक्ट हुए, तो अपने अंदर शुद्धिकरण करो। तो हमें अपने अंदर की डार्कनेस को रिलीज़ करना है। ऐसे लोग ऐसे लोग अपने आप निकल जाएंगे हमारी ज़िंदगी से, हमें कोई कनेक्टिविटी फील नहीं होगी ऐसे लोगों से, क्योंकि हमने अपने अंदर की डार्कनेस को क्लीन कर दिया है। ये बेसिकली हमें शीशा दिखाने आए थे कि देखो कुछ है, कुछ है अंधकार जिसकी वजह से हमारे जैसे लोग आप अट्रैक्ट कर रहे हो, ठीक है। तो that's it दोस्तों, ये था मेरा वीडियो Dark feminine को लेके। Thank you so much, God bless you all, bye bye.